हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूँ आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से आपको एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो प्रिय साथियों, आज की जो ये चर्चा है ये आपके अपने मासिक राशिफल को लेकर के है, यानी कि मंथली राशिफल। और मंथली राशिफल अप्रैल 2024 का है ये। और आज इस राशिफल के माध्यम से हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जो अप्रैल 2024 का महीना है, आप सभी राशियों के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है। और विशेष रूप से जो आज की चर्चा हम करने जा रहे हैं वो तुला राशि के जो हमारे मित्र हैं उनके विषय में करेंगे और जानेंगे कि आप तुला राशि के जो हमारे, जिनका लिब्रा असेंडेंट है, तुला लगन राशि के जो हमारे जातक हैं, उनका आज ये महीना कैसा जाने वाला है। और जैसा कि आप जानते हैं कि जो भी अच्छे और बुरे परिणाम जीवन में हमको प्राप्त होते हैं वो सब जो आसमान में ग्रहों की स्थिति रहती है, कौन सा घर किस राशि कौन से घर में है, कौन सा ग्रह किस राशि किस भाव में है, किस ग्रह के साथ उसका संबंध है, इन सब बातों पर निर्भर करता है। तो आज भी आपको हम इस विषय में जानकारी दें कि आपका ये महीना कैसा जाने वाला है, उससे पहले आपको हम ग्रहों की गोचर स्थिति से भी अवगत कराना चाहेंगे संक्षेप में। वो इसलिए कि जब व्यक्ति को स्वयं को भी थोड़ा एहसास रहता है, पता रहता है कि कौन सा ग्रह मेरे को इस महीने फेवर करने वाला है या कौन सा ग्रह मुझे परेशान कर सकता है, तो उसको लेकर के वो काफी सचेत भी रहता है और जो उपाय हमारे द्वारा बताए जाते हैं वो भी व्यक्ति बहुत ही श्रद्धा और पूरे शिद्दत से करता है। और जब वो पूरी श्रद्धा भाव के साथ उपाय होंगे तो निश्चित रूप से उसके अच्छे परिणाम भी प्राप्त होंगे। तो साथियों, आपकी सुविधा के लिए हमारे ठीक पीछे स्क्रीन पर हमने चार्ट डिस्प्ले किया हुआ है, आप तुला लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनका। और इस चार्ट में ग्रहों की स्थिति को बहुत ही स्पष्ट तरीके से दर्शाया गया है कि कौन सा ग्रह किस घर में बैठा है, किस राशि में बैठा है, किस ग्रह के साथ उसका संबंध बना हुआ है या अकेला बैठा है। तो ये भी जानकारी आपको इस चार्ट के द्वारा मिल सकती है। साथ में कुछ ग्रहों की ऐसी भी है स्थिति कि जो इस महीने अपना राशि का परिवर्तन भी करने वाले हैं। तो ये सारी जानकारी हम आपको बहुत ही संक्षेप में देने जा रहे हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि देखिए, आप तुला लगन राशि के जो जातक हैं उनके चार्ट में चार ग्रह एक साथ बैठे हुए हैं, चतुर्ग्रही योग है ये। क्या कि जहाँ पर बारह नंबर लिखा हुआ है चार्ट में आपके, ये षष्ठ भाव है, सिक्स हाउस, और यहाँ पर सूर्य, बुध, शुक्र और राहु जैसे ग्रह विराजमान हैं।
लेकिन सूर्य यहां से तेरह अप्रैल को अपना राशि परिवर्तन करेंगे और निकलेंगे बाहर अपनी मित्र राशि मीन से, और अपनी मित्र और उच्च राशि मेष में इनका होगा प्रवेश, जहां पर गुरु बृहस्पति पहले से विराजमान है। और जब ये तेरह तारीख को वहां पहुंचेंगे अपनी उच्च राशि मेष में सप्तम भाव में, तो इनका संबंध अपने मित्र ग्रह बृहस्पति के साथ बनेगा वहां पर महीने के अंत तक। अब बात कर लेते हैं बुध ग्रह की, कि बुध ग्रह जो है नौ अप्रैल को, अभी जहां पर आप उनको बैठा हुआ देख रहे हैं सूर्य शुक्र राहु के साथ, तो ये यहां पर नौ अप्रैल को आएंगे इस राशि में। कहां से आएंगे? अपनी मित्र राशि कुंभ से निकल करके, जहां पर मंगल और शनि बैठे हुए हैं, पंचम भाव, वहां से निकल करके ये आएंगे नौ अप्रैल को वक्री और अस्त अवस्था में, मतलब उल्टी चाल भी होगी और ये अस्त भी होंगे। बहुत कमजोर स्थिति है बुध की, और साथ ही ये इनकी नीच राशि भी है, तो बुध की स्थिति बहुत दयनीय है, यहां बहुत कमजोर है, और ये आपके चार्ट में भाग्य के मालिक भी हैं। तो साथियों, ये वीडियो आप जरूर अंत तक देखिए। हम आपको कुछ उपायों के साथ जानकारी देने जा रहे हैं कि ये महीना आपके लिए कैसा रहेगा। तो अगला जो ग्रह है वो शुक्र है। शुक्र ग्रह भी जो है, मैं आपको बताना चाहूंगा कि 24 तारीख को ये अस्त होंगे, 24 अप्रैल को, और 24 अप्रैल को ही ये ये इनकी उच्च राशि है, जहां पर 12 नंबर लिखा है, ये बैठे हुए हैं छठे भाव में। तो ये 24 तारीख को अस्त हो जाएंगे और 24 तारीख को अपना राशि परिवर्तन करते हुए अपनी उच्च राशि मीन से निकल करके अपनी सम राशि मेष में प्रवेश करेंगे, जहां पर सूर्य और बृहस्पति पहले से ही विराजमान होंगे। तो 24 तारीख से ये माह के अंत तक उन दोनों के साथ इनका संबंध बनेगा, यानी कि वहां पर सप्तम भाव में तीन ग्रह योग बन जाएगा 24 तारीख से, सूर्य, बृहस्पति और शुक्र का। अब बात करते हैं मंगल ग्रह की। मंगल ग्रह जो है वो भी 23 तारीख को, 23 अप्रैल को अपनी सम राशि कुंभ से निकलेंगे और अपनी मित्र राशि मीन में करेंगे प्रवेश, मार्गी और उदयावस्था में। देखिए, मित्र राशि में प्रवेश करेंगे छठे भाव में, पंचम भाव से निकल करके, ये तो ठीक है, लेकिन वहां पर उनके परम शत्रु राहु बैठे हुए हैं, तो उनके साथ इनका अंगारक दोष बनेगा, बहुत बड़ा दोष है ये। और जब भी ये किसी जातक की भी कुंडली में अगर होता है तो जीवन भर इस दोष के अशुभ परिणाम जातक को भोगने पड़ जाते हैं। लेकिन यहां पर आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है, घबराना नहीं है। हम इसके कुछ उपाय भी आपको अंत में जरूर देंगे राशिफल के, वो आप जरूर सुनते रहिए, पूरा वीडियो देखते रहिए और आपकी जो समस्याएं हैं वो उन उपायों के द्वारा जरूर दूर होंगी अगर आप करते हैं। बात करते हैं साथियों, देखिए शनिदेव की। शनिदेव जो हैं यूं तो मंगल के साथ विराजमान हैं पंचम भाव में अपनी स्वयं की राशि में, लेकिन ये अस्त भी हैं। और ये जो हैं, मैं आपको बता दूं, इनका जो उदय है वो तो हो चुका है कुछ समय पहले, पहले अस्त थे ये, लेकिन अब ये जो है जब मंगल के साथ इनका संबंध बना हुआ है पंचम भाव में, तो मंगल जब यहां से निकल जाएंगे मार्गी और उदय अवस्था में तेईस अप्रैल को, तो शनि वहां पर एकमात्र अकेले ग्रह रहेंगे अपनी स्वयं की राशि में और अच्छी पोजीशन में रहेंगे ये। और जब ये अपनी अच्छी पोजीशन में आ जाएंगे अकेले, तो ये कुछ अच्छे परिणाम भी दे पाएंगे। किस रूप में दे पाएंगे इसके विषय में भी बताएंगे। तो साथियों अब आगे बात करते हैं गुरु बृहस्पति की। बृहस्पति जो जहां पर अभी आप उनको बैठे हुए देख रहे हैं मेष राशि में सेवेंथ हाउस में, जहां पर एक नंबर लिखा है, वो यहीं पर बने रहेंगे मार्गी और उदय अवस्था में पूरे माह, पूरे मार्च। और साथियों आगे बात करते हैं केतु ग्रह की। केतु ग्रह जो है वो भी अपनी समराशि कन्या में द्वादश भाव में ट्वेल्थ हाउस में बैठे हुए हैं और इसी प्रकार बने रहेंगे पूरे महीने। राहु की भी बात कर लेते हैं। राहु भी अपनी समराशि मीन में छठे भाव में बन, बने हुए हैं और इसी प्रकार उनका संचार पूरे माह इसी राशि में होता भी रहेगा। तो साथियों ये थी ग्रहों की स्थिति जो गोचर में बनी बनेगी अप्रैल 2024 में, और इसी के आधार पर आपको शुभ और अशुभ परिणामों की प्राप्ति होगी अलग-अलग क्षेत्रों में। कैसे होगी ये अब हम आपसे बताने जा रहे हैं। सबसे पहले चर्चा करेंगे आपके करियर को लेके कि भाई आपका जो करियर है वो कैसा रहने वाला है। तो मेरे प्रिय साथियों मैं आपको बताना चाहूंगा कि देखिए आपका जो करियर है एक तरीके से उसमें थोड़ा इस महीने आपको उतार चढ़ाव देखने को तो अवश्य मिलेंगे, लेकिन ये ऐसे उतार चढ़ाव नहीं होंगे कि कोई आपका नुकसान हो सके। इस प्रकार की स्थिति नहीं बनेगी कि आप किसी नुकसान कोई आपको उठाना पड़ जाए अपने कार्य क्षेत्र से संबंधित, ऐसे हालात नहीं बनेंगे। और अगर आप ये चाहते हैं कि आपके जो रोजगार के हालात हैं वो अच्छे बने रहें, तो उसके लिए फिर हम जो अंत में आपको उपाय देने जा रहे हैं वो भी आपको अवश्य कर लेने चाहिए। तो जहां तक मैंने कहा कि रोजगार का जहां तक विषय है कि भाई अगर आप रोजगार सर्च भी कर रहे हैं अपने लिए, तो उसमें थोड़ा सा परेशानियों का सामना भी आपको करना पड़ सकता है और हो सकता है कि अभी आपको अपने अनुकूल परिणामों की प्राप्ति ना होने पाए, या कहें दूसरे शब्दों में कि भाई अभी आपको थोड़ा समय और लग सकता है अगर आप जॉब सर्च कर रहे हैं कोई अच्छी जॉब अपने लिए। बात करेंगे आपके इनकम की। देखिए जहां तक इनकम का प्रश्न है साथियों, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि एक तारीख से लेके और तेरह तारीख के बीच में तो धन की कमी का भी आपको एहसास रहेगा, या फिर ये कहें कि धन के आगमन में कमी रहेगी, लेकिन धन को लेकर के थोड़ी सी परेशानी अवश्य रहेगी। तो यहां पर यहां पर हम आपसे सिर्फ इतना ही कहना चाहेंगे कि धन का अनावश्यक रूप से खर्चा आप ना करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा, अन्यथा आपका बजट बहुत बुरी तरह से हिल सकता है। तो अपने खर्चों पर जरूर अंकुश लगाएं जहां तक भी हो सकता है।
और ये जो स्थिति है, तेरह अप्रैल के बाद धन की स्थिति में सुधार होता हुआ दिख रहा है और धन का आगमन भी दिख रहा है और अच्छी मात्रा में दिख रहा है। कार्य क्षेत्र में भी तेरह अप्रैल के बाद हालात बेहतर होंगे। आगे बात करते हैं सुख सुविधाओं को लेकर के। सुख सुविधाएं भी आपके लिए तेईस अप्रैल के पश्चात सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी, सुख सुविधाओं का लाभ प्राप्त करेंगे। इसके बाद बात करते हैं प्रेम संबंधों की। साथियों देखिए, मैंने आपसे इतनी ही बात कहनी है प्रेम संबंधों को लेकर के कि अगर आप कहीं प्रेम संबंधों में हैं या आप कहीं लिव इन रिलेशन में हैं और आपको अपना मैरिज करने का भी प्लानिंग आपका चल रहा है साथ साथ, तो देखिए विवाह का योग तो एक अप्रैल से ही बना हुआ है और ये तेईस अप्रैल तक बना रहेगा। बहुत ही अच्छा योग है, लेकिन इसमें विघ्न और बाधाएं भी काफी हैं। ऐसा नहीं है कि भाई आपके पहले तो सबसे बड़ी बात यह है कि जो आपके घर के बड़े पेरेंट्स हैं या बुजुर्ग हैं उनकी ओर से भी विरोधाभास झेलना पड़ सकता है। कहने का मतलब यह है कि शादी का योग तो है, लेकिन इसमें थोड़ा लोहे के चने चबाने वाली जो कहावत है वो भी यहाँ पर चरितार्थ होती हुई नजर आती है कि थोड़ी मुश्किलें हैं। और जो विवाहित हैं उनके वैवाहिक सुखों में कमी बन रही है। किस कारण से? जीवन साथी के थोड़ा स्वास्थ्य में कमी के कारण। तो साथियों इसके लिए भी उपाय देंगे आपको। अंत में आपको बताना चाहेंगे कि भाई परिजनों के साथ आपके रिलेशन कैसे रहेंगे। परिजनों के साथ भी थोड़ी सी कटुता रहेगी, लेकिन मैं इतना भी कहूंगा कि जब मंगल तेईस तारीख को अपनी राशि से निकलेंगे तो थोड़ा सा, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सब कुछ बहुत सही हो जाएगा, कुछ आपकी जो तनाव या टेंशन बनी होगी अपने परिजनों के साथ उसमें कुछ कमी जरूर देखने को आपको मिलेगी, लेकिन एकदम ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा कमी आपको देखने को मिले। कुछ मुद्दे जरूर होंगे जिन पर विवाद बना रहेगा, लेकिन उपाय करने से चीजें शांत भी रहेंगी। अब आपसे बात करते हैं कि भाई जो स्टूडेंट्स हैं उनकी पढ़ाई लिखाई कैसी रहेगी। देखिए, आपकी पढ़ाई लिखाई को जो अच्छे परिणामों की प्राप्ति होगी वो तेईस अप्रैल के बाद होगी। तेईस अप्रैल तक तो आपको अपनी पढ़ाई में बहुत ज़्यादा जूझना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं कि आपके रिजल्ट्स जो हैं प्रभावित ना हो, अन्यथा रिजल्ट्स प्रभावित होने की पूरी पूरी संभावना बन रही है, उससे हम इनकार नहीं कर सकते एक अप्रैल से तेईस अप्रैल के बीच में। तो इस बात को लेकर के आपको बहुत हम सचेत करना चाहते हैं यहाँ पर।
बात करेंगे संतान को लेकर के। संतान से भी यही कहना चाहते हैं, परिश्रम करते रहिए। माता पिता को अगर आप रिजल्ट देना चाहते हैं तो इसी महीने आप अच्छे रिजल्ट्स की प्राप्ति कर पाएंगे। ये ना सोचें कि आज जो मेहनत कर रहे हैं उसका आज ही आपको फल मिल जाए। जो आप मेहनत कर रहे हैं उसका फल मिलेगा इसी महीने के अंत में जाके। तो मेहनत जरूर करते रहिए, मन छोटा बिल्कुल ना करें। अब बात करेंगे आपसे आपके सेहत को लेके, स्वास्थ्य को लेके कि स्वास्थ्य आपका कैसा रहेगा। मेरे प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहता हूं कि देखिए, जहां तक स्वास्थ्य की बात है तो स्वास्थ्य में तो थोड़ी बहुत कमी दिख रही है और ये स्वास्थ्य जो है, अगर आपने अपनी रूटीन पर और अपने खान पीन पर ध्यान नहीं दिया तो ये थोड़ा सा आपके लिए चिंता का कारण भी बन सकता है। तो आप जो है और आप थोड़ा सा स्वास्थ्य आपका बिगड़ सकता है। तो यहाँ पर क्या है कि आप थोड़ा सा अपना स्वास्थ्य का जरूर ध्यान रखिए। अगर आप चाहते हैं कि स्वास्थ्य आपका प्रॉपर सही चलता रहे तो इस बात का आपको बहुत अधिक ध्यान रखना पड़ेगा इस पूरे महीने। तो साथियों, ये था आपका राशिफल की चर्चा। अब आपको हम उपाय देने जा रहे हैं। कौन से वो उपाय हैं कि जिनको करने से आपकी समस्याएं दूर होंगी। सबसे पहला उपाय तो ये बनता है कि आप गणपति जी की पूजा जरूर करें, किसी भी रूप में करें, कैसे भी करें। गणेश चालीसा का पाठ करें, गणेश जी के मंत्रों का जाप करें, गणेश स्तोत्र का पाठ करें, कुछ भी करें, करें जरूर। दूसरा उपाय, बृहस्पतिवार के दिन केले के वृक्ष की पूजा भी जरूर कीजिए। अगर आप चाहते हैं आपका कारोबार भी ठीक रहे और आपका जीवन साथी के साथ भी सब, उनके साथ भी सब कुछ ठीक रहे। और साथियों, अगर आप चाहते हैं कि आपके परिजनों के साथ भी अच्छे संबंध रहें तो हनुमान जी की पूजा करते रहिए। और अगर हनुमान जी को चोला चढ़ाएंगे तो अति सुंदर, आपके बिगड़ते हुए काम भी हनुमान जी जो हैं वो काफी सुधार देंगे। आगे जो हम आपको कहने जा रहे हैं वो यही कि देखिए, अगर जो हमारे बताए हुए उपाय हैं, अगर आप इनको पूरी श्रद्धा के साथ करने वाले हैं या करेंगे तो जो समस्याएं या जो निगेटिविटी या जो निगेटिव कहीं रिजल्ट्स होने की बात है वो आपको उनका सामना ज़्यादा नहीं करना पड़ेगा। प्रिय साथियों, ये थी चर्चा आप तुला जो राशि के हमारे मित्र हैं उनके लेकर के, जो जिनका लिब्रा असेंडेंट है। और अगर आपको ये राशिफल पसंद आया है अपना माह अप्रैल 2024 का, तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में आप इस वीडियो को अगर शेयर भी करेंगे अपने सोशल सर्कल में, फ्रेंड सर्कल में, तो वे लोग भी इस जानकारी का लाभ उठा पाएंगे।
और यदि आप चाहते हैं कि जो भी आने वाले समय में वीडियोस हमारे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं वे सभी विद नोटिफिकेशन सीधे आप तक पहुंच पाएँ और आप उन सभी वीडियोस का लाभ ले पाएँ, तो फिर उसके लिए बेल आइकन जरूर पुश कर दीजिए साथियों। जी हाँ, तो साथियों अब इसी के साथ अपनी चर्चा को यहाँ पर समाप्त करना चाहेंगे और अपनी वाणी को विराम देंगे और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से भी लेंगे इजाज़त। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।